आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे अपने लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करें और उन्हें प्राप्त करें। लक्ष्य निर्धारित करना आसान है, लेकिन उन पर ध्यान केंद्रित करना हमेशा आसान नहीं होता। हम सभी के सपने और आकांक्षाएँ होती हैं, लेकिन उन्हें हासिल करने के लिए बहुत मेहनत और समर्पण की ज़रूरत होती है। इस स्क्रिप्ट में हम आपके लक्ष्यों पर केंद्रित रहने और उन्हें हासिल करने में आपकी मदद करने के लिए कुछ व्यावहारिक सुझावों पर चर्चा करेंगे। शरीर। स्मार्ट लक्ष्य निर्धारित करें। अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए स्मार्ट लक्ष्य निर्धारित करना महत्वपूर्ण है। स्मार्ट का मतलब विशिष्ट, मापने योग्य, प्राप्य, प्रासंगिक और समयबद्ध है। जब आप स्मार्ट लक्ष्य निर्धारित करते हैं तो आप उन पर ध्यान केंद्रित करने और उन्हें प्राप्त करने की अधिक संभावना रखते हैं। विशिष्ट लक्ष्य स्पष्टता प्रदान करते हैं। मापने योग्य लक्ष्य आपको प्रगति को ट्रैक करने की अनुमति देते हैं। प्राप्य लक्ष्य यथार्थवादी होते हैं। प्रासंगिक लक्ष्य आपके मूल्यों के साथ संरेखित होते हैं और समयबद्ध लक्ष्यों की समय सीमा होती है। अपने लक्ष्यों को छोटे कार्यों में विभाजित करें। अपने लक्ष्यों को छोटे कार्यों में तोड़ना उन्हें अधिक प्रबंधनीय और कम भारी बनाता है। यह आपको एक समय में एक कार्य पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति भी देता है, जो आपको प्रेरित रहने और विकर्षणों से बचने में मदद करता है। एक योजना बनाएँ। अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए एक योजना बनाना आवश्यक है। एक योजना आपको व्यवस्थित रहने, प्रगति को ट्रैक करने और यदि आवश्यक हो तो अपना दृष्टिकोण समायोजित करने में सहायता करती है। आपकी योजना में अपने लक्ष्यों को पूरा करने के लिए आवश्यक कार्यों, समय सीमा और संसाधनों की एक सूची शामिल होनी चाहिए। प्राथमिकता दें। जब आपके पास कई लक्ष्य हों तो उन्हें प्राथमिकता देना आवश्यक है। अपने लक्ष्यों को प्राथमिकता देने से आपको सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने में मदद मिलती है और आप भटकने से बचते हैं। आप अपने लक्ष्यों को उनकी तात्कालिकता, महत्व या प्रभाव के आधार पर प्राथमिकता दे सकते हैं। विकर्षणों को दूर करें। विकर्षण आपके ध्यान को पटरी से उतार सकता है और आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने से रोक सकता है। विकर्षणों को खत्म करने के लिए पहचानें कि आपको क्या विचलित करता है और उन्हें खत्म करने के लिए कदम उठाएँ। आप सूचनाएँ बंद कर सकते हैं, सोशल मीडिया को ब्लॉक कर सकते हैं या किसी शांत जगह में काम कर सकते हैं।
प्रेरित रहो। अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रेरित रहना महत्वपूर्ण है। प्रेरित रहने के लिए अपने आप को याद दिलाएँ कि आपने अपने लक्ष्य क्यों निर्धारित किए हैं और उन्हें प्राप्त करने के लाभ क्या है। आप प्रत्येक मील के पत्थर तक पहुँचने के लिए खुद को पुरस्कृत भी कर सकते हैं। निष्कर्ष। अंत में अपने लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करना उन्हें प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण है। अपने लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए स्मार्ट लक्ष्य निर्धारित करें, उन्हें छोटे कार्यों में विभाजित करें, एक योजना बनाएँ, प्राथमिकता दें, विकर्षणों को समाप्त करें और प्रेरित रहें। याद रखें, अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयास और समर्पण की आवश्यकता होती है, लेकिन ध्यान और दृढ़ संकल्प के साथ आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं जो आप अपना दिमाग लगाते हैं। सुनने के लिए धन्यवाद और मुझे उम्मीद है कि आपको ये टिप्स मददगार लगी होंगी।